Hello everyone, welcome to my channel Com Scholar. देखिए आज हम इस वीडियो लेक्चर में देखेंगे हम फाइनेंशियल मैनेजमेंट का एक नया chapter that is capital budgeting. देखिए कैपिटल बजटिंग अगर हम ड्यू का कोर्स देखें तो capital budgeting is one of the most important chapter in the financial management subject. So आज हम पूरा इसका बेसिक पढ़ेंगे कि कैपिटल बजटिंग होता क्या है एंड इसको हमें पढ़ने की ज़रूरत क्यों है। देखिए पढ़ने की ज़रूरत तो देखो ये है कि आपको बस मार्क्स लाने हैं, नहीं, पढ़ने की ज़रूरत इसलिए है बिकॉज ये कैपिटल बजटिंग ऐसा चैप्टर है जो आपके डेली रूटीन बेसिस पे जो डिसीजन होते हैं वो भी इससे अफेक्ट करते हैं, ठीक है, तो वो भी आपको ध्यान से देखने हैं। तो देखिए अगर हम बात करें कैपिटल बजटिंग की, तो देखिए कैपिटल बजटिंग होता क्या है in the terms of the fundamental of financial management. देखिए फाइनेंशियल मैनेजमेंट जैसे आपको पता ही है, हम फाइनेंशियल मैनेजमेंट में क्या करते हैं, that means we take all the decision in the terms of money, right, and we take all the decisions from the point of view of the corporate world. So हम यहाँ पे जो भी डिसीजन लेंगे या मान लीजिए कुछ भी हम एक्सेप्ट करेंगे या कोई भी हम रिजेक्ट करेंगे या कुछ भी डिसीजन लेंगे तो हम देखेंगे कंपनी के पॉइंट ऑफ व्यू से, हम किसी इंडिविजुअल की बात नहीं कर रहे हैं। वैसे देखिए देखिए इंडिविजुअल भी देखिए यहाँ पर सेविंग करता है और वो भी इन्वेस्ट करता है, तो ऐसे ही same in the same way देखिए कॉर्पोरेट यानी कि कंपनी जो है वो बड़े स्केल लेवल पे जो है वो अपनी इन्वेस्टमेंट करती है एंड इन्वेस्टमेंट के वो डिसीजन किस तरह लेती है वो हमें देखना है। तो देखिए अगर हम बात करें कैपिटल बजटिंग की, तो कैपिटल बजटिंग होता क्या है, it basically talks about the long term investment decision, long term investment decision. देखिए लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट, देखिए आपको पता है कि लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट कौन-कौन सी होती है, शॉर्ट टर्म कौन-कौन सी होती है। देखिए अगर आप कंपनी के या किसी बिजनेस की बात करें तो उनके लिए ऐसी कौन सी इन्वेस्टमेंट होगी जो उनके लिए एक लॉन्ग टर्म या इसको हम लॉन्ग टर्म कह सकते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल कोई भी एक मशीनरी या कोई फैक्ट्री खरीदे हैं, कोई प्लांट खरीद रहे हैं, ठीक है, या कोई ज़मीन खरीद ली, ठीक है, वो सब क्या है आपके लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट। तो देखिए ये लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट देखिए कितना बड़ा डिसीजन होगा, that basically affect on the on our on the future expenses. Because देखिए जब जैसे ही कोई कंपनी जो है एक ब, ब, बहुत बड़ा amount in long term investment में जो है इन्वेस्ट करती है, ठीक है, तो उनका एक बहुत बड़ा अमाउंट जो है वो यहाँ पर जो है इन्वेस्ट हो जाता है और उससे आने वाले जो फ्यूचर जो एक्सपेंसेस होते हैं वो उससे अफेक्ट ज़रूर करते हैं। तो कंपनी को ये डिसीजन बहुत ध्यान से लेने होते हैं कि हमें जो आज जो इन्वेस्टमेंट करनी है तो उसके हमें फ्यूचर में हमें क्या-क्या रेवेन्यूज मिलने वाले हैं।
ठीक है। तो देखिए कैपिटल बजट ने क्या बताया मैंने, ये क्या पे लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट डिसीजन। जैसे देखिए अगर आप बात करें किसी नॉर्मल, अगर हम इंडिविजुअल की बात करें तो देखिए जैसे आपके और मेरे, हमारे जो है किसी किसी फेज़ में हम जो यहाँ पर जो है किसी न किसी फेज़ में हम एक लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट जो है डिसीजन लेते हैं। जैसे कि अगर मान लीजिए अगर आपको किसी पर्टिकुलर इन्वेस्टमेंट एवेन्यू में अगर आपको इन्वेस्ट करना है, like in the like in the terms of share, share market हो गया आपका, म्यूचुअल फंड्स हो गया, फिक्स डिपॉजिट हो गया, रिकरिंग डिपॉजिट हो गया। ये डिपेंड करता है कि इंडिविजुअल पे इंडिविजुअल की उसका परसेप्शन क्या है, उसका जो है लॉन्ग टर्म जो है उसका ऑब्जेक्टिव क्या है, क्या उसका ऑब्जेक्टिव जो लॉन्ग टर्म है या शॉर्ट टर्म है। जैसे देखिए कोई फैमिली पर्सन है, वो अपनी बेटी की शादी के लिए पैसे जोड़ रहा है, तो उसका क्या लॉन्ग टर्म ऑब्जेक्टिव है, तो वो मंथली या एनुअली जो है वो कुछ अमाउंट जो वो फिक्स डिपॉजिट कर सकता है या रिकर या रिकरिंग डिपॉजिट करता है। जैसे देखिए सेंट्रल गवर्नमेंट ने यहाँ पर जो है एक स्कीम ला रखी है, जैसे अ, कहते हैं समृद्धि सुकन्या स्कीम, ठीक है ना, तो वो उस तरह जो है वहाँ पर जो इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। तो ऐसे यहाँ पर जो है इंडिविजुअल जैसे कोई लॉन्ग टर्म डिसीजन लेते हैं, ऐसी कंपनी लेती है। लेकिन कंपनी को ये भी देखना होगा कि कंपनी जो आज इन्वेस्ट कर रही है, चाहे वो कहीं पर भी इन्वेस्ट कर रही हो, तो उससे हमें जो है उनको जो है कितना रिटर्न मिलने वाला है, क्या वो रिटर्न जो है वो इतना फ्रूटफुल है, क्या वो इ- इतना है कि हम जो है, बिकॉज देखिए कंपनी तो है नहीं सिर्फ कमाएगी अपने ऊपर, बिकॉज कंपनी देखिए आपको पता है कि फाइनेंशियल मैनेजमेंट, अगर हम बात करें कि फाइनेंशियल मैनेजमेंट का मेन ऑब्जेक्टिव क्या होता है, देखिए फाइनेंशियल मैनेजमेंट का जो मेन ऑब्जेक्टिव होता है that is to maximise, to maximise investors wealth, to maximise investor wealth. Because देखिए जब तक जैसे आप हो, आप किसी कंपनी में आपने इन्वेस्ट किया हुआ है, शेयर खरीद लिया आपने, तो आप उस कंपनी पे स्टिक कब तक रहोगे, जब तक आपको कंपनी जो है एक, अ, आपकी जो एक्सपेक्टेड रिटर्न के अकॉर्डिंग या उससे ज़्यादा ना मिल रहा हो, तब तक तो आप ठीक है। अगर आप नहीं मिलेगा तो क्या होगा, you will definitely switch to another company. तो कंपनी क्या ऐसा चाहेगी कि आप जो है हमारे जो पोटेंशियल जो इन्वेस्टर्स हैं वो स्विच कर जाएँ किसी और कंपनी में? नहीं। तो उनके क्योंकि इन्वेस्टर की देखिए दो ही डिमांड होती है, एक तो ये है कि उनको एनुअली बेसिस पे रिटर्न जो उनका एक्सपेक्टेड रिटर्न है एटलीस्ट उनको उतना मिलता रहे, प्लस रेगुलर बेसिस पे उनको जो डिविडेंड मिलता रहे, यही होता है। तो कैपिटल बजटिंग ये भी देखना पड़ेगा कि जब वो आज जो इन्वेस्टमेंट कर रही है तो उनके जो डेली बेसिस पे खर्चे हैं वो हैम्पर करेंगे या फ्यूचर में जो एक्सपेंसेस हैं वो हैम्पर करेंगे। सो तो उनको ये लॉन्ग टर्म डिसीजन बहुत अच्छे से लेने होते हैं, ठीक है। तो देखिए अगर हम बात करें कि सिग्निफिकेंस कि लॉन्ग टर्म डिसीजन की सिग्निफिकेंस क्या-क्या होगी, लॉन्ग टर्म डिसीजन क्या होगी, that means it basically effects on long term decision, आज जो डिसीजन लेंगे वो लॉन्ग टाइम तक उसका इफेक्ट रहेगा, राइट। देन जो आज डिसीजन होंगे क्या आप उसको वापस लेके आ सकते हो? पॉसिबल ही नहीं है। तो इसलिए उसका बोलते हैं हम इररिवर्सिबल डिसीजन। इररिवर्सिबल डिसीजन यानी कि जैसे ही अगर आपने, जैसे अगर मैं एग्जांपल लूँ, जैसे मान लीजिए अगर आपने कोई टेन लाख की आपने कोई कार खरीदी शोरूम से, क्या शोरूम से बाहर आते ही क्या आप ये कोई भी गाड़ी जो है सेम गाड़ी दस लाख में इसको बेच सकते हो? नहीं बेच सकते। चाहे आप उसको टेन थाउजेंड कम या वन लाख पे या फिर कितने भी, लेकिन सेम अमाउंट पे उसको सेल ऑफ नहीं कर सकते, ठीक है ना। तो ऐसे ही आपकी इसको बोलते हैं इरिवर्सिबल, यानी कि जैसे जो अमाउंट आपने जो इन्वेस्ट किया आज, उसको आप जो है वही सेम अमाउंट आप उसको फ्यूचर में रिकवर नहीं कर सकते। यानी कि आप उसको जो अगर आप डिसीजन को अगर आप ड्रॉप करते तो, तो वो अमाउंट आप जो है वो उसको दोबारा सेम अमाउंट आपको मिलने के चांसेस बहुत बहुत कम होते हैं, ठीक है। Then it obviously effect affect the capacity, company की देखिए जो कैपेसिटी होती है वो उस पर भी इफेक्ट करेगा, राइट। देन कंपनी के जो मान लीजिए जो डेली बेसिस पे या जो अपकमिंग जो कमिटमेंट कमिटमेंट्स होंगे उस पर भी इफेक्ट करेंगे। That means affect on substantial commitments, उस पर इफेक्ट करेगा, right. So these are the main key significance of long term investment decisions, right. तो कैपिटल बजट में हमने क्या पढ़ा? That means it basically talks about the long term investment decision. Now come to the kinds, that means what are the various types of investment decisions, kinds of capital budgeting. Broadly मैं सिर्फ, वैसे तो बहुत सारा होता है लेकिन ब्रॉडली मैं सिर्फ तीन ही बात करूँगा। First one is that is जो भी हम डिसीजन लेते हैं कैपिटल बजटिंग की, वो होते हैं on the basis of mutually exclusive. Mutually exclusive, mutually exclusive का मतलब क्या होता है? जैसे मान लीजिए दो प्रोजेक्ट हैं, सपोज ए एंड बी, भाई या तो आप क्या करोगे, इसको एक्सेप्ट करोगे और इसको रिजेक्ट करोगे, या इसको रिजेक्ट करोगे या इसको एक्सेप्ट करोगे। जैसे देखा आपने देखिए इकोनॉमिक्स में एक टर्म पढ़ा होगा, that is called opportunity cost. ये वही है, दैट मीन्स अगर आपको एक को अगर आपको एक्सेप्ट करना है तो दूसरे को आपको गिव अप करना होगा, ठीक है ना। ऐसा नहीं कि दोनों को करना है। देखिए दोनों को करना है तो फिर आप कैपिटल बजटिंग ही करें, यानी कि आपके पास सोर्सेज बहुत हैं तो आप कर सकते हो। हाँ ये हो सकता है कि अगर मान लीजिए कंपनी का डिसीजन है कि दो से ज़्यादा उनको प्रोजेक्ट करने हैं, तो मान लीजिए उसके पास फिर और भी ऑप्शन होंगे। मान लीजिए उनके पास द, कोई द, अ, दस प्रोजेक्ट हैं, उनमें से उनको जो है तो कोई दो प्रोजेक्ट उनको ऑप्ट करने हैं, तब भी उनको तो बेस्ट वन ही करना है ना। तो दैट मीन्स इसको बोलते हैं that means the mutually exclusive project. That means अगर मान लीजिए कंपनी एक प्रोजेक्ट को एक्सेप्ट कर रही है, ठीक है, तो ऑल्टरनेटिव वन जो, जो होगा वो क्या होगा, आपको उसको क्या बोलते हैं, mutually exclusive. That means only one is to be is to be chosen, यानी कि दो, जैसे दो प्रोजेक्ट हैं तो दोनों नहीं करना है, एक ही करना है, ठीक है। So this is all about that is called mutually exclusive. Then second one is that is very similar, uh, that is accept और रिजेक्ट। एक्सेप्ट और रिजेक्ट, देखिए एक्सेप्ट और रिजेक्ट में होता क्या है बेसिकली, दोनों में मायने डिफरेंस ये है। ऐसे मान लीजिए मैं वही दो प्रोजेक्ट लूँ ए और बी, यहाँ पर आप डिसीजन ले रहे हो like on the basis of the return. Like suppose, uh, A project basically providing you 10% return annually and B basically providing you uh, 12% return. So obviously you will go for this. So आप जो एक्सेप्ट कर रहे हो या रिजेक्ट कर रहे हो on the basis of your cost of, uh, the, और you can say the on the basis of your expected return या कॉस्ट ऑफ प्रोजेक्ट जो भी है। सो, आप उस पे, उसके बेसिस को एक्सेप्ट किया रिजेक्ट कर रहे हो, right. Then second one we have that is, sorry, third one we have that is capital rationing decision. Capital rationing decision. देखिए कैपिटल रेशनिंग डिसीजन क्या होता है, दैट मीन्स, अ, जब कोई कंपनी जो है मतलब ऐसे स्टेज पे आ जाती है जहाँ पर उनका जो सोर्स ऑफ फंड होता है ना वो काफ़ी कम रह जाता है। दैट मीन्स यानी कि दैट मीन्स बोलते हैं like they are facing some shortage of funds, but फिर भी कंपनी को जो है लॉन्ग टर्म डिसीजन लेना है, तो उस, उस टाइम पे कंपनी क्या करेगी, मीन्स एक, एक, एक तरफ कंपनी को लॉन्ग टर्म डिसीजन इन्वेस्टमेंट करना ज़रूरी है, लेकिन दूसरी तरफ देखा जाए तो कंपनी के पास फंड्स की रिक्वायरमेंट, फंड्स की रिक्वायरमेंट मतलब सप्लाई जो फंड्स है वो काफ़ी लिमिटेड है, ठीक है। तो उस केस में कंपनी क्या करेगी, अपनी जो है कॉस्ट कटिंग करेगी, कॉस्ट कटिंग करेगी और कॉस्ट कटिंग के बेसिस जो कंपनी क्या करेगी, लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट डिसीजन करेगी। तो उसको क्या बोलते हैं, that is called capital rationing decision, right. देखिए स्टूडेंट, जो भी मैंने अब तक डिस्कस किया that is, uh, totally purely on, uh, theoretical base. Practical जब हम करेंगे तो उसको धीरे धीरे करेंगे, बट आपको ये थियोरेटिकल कंसेप्ट क्लियर होना हो जाना चाहिए। चलिए अब बात करते हैं हम थोड़ा ऑन ब्रॉड सेंस में कि कैपिटल बजटिंग अगर हम बात करें तो ये दो कैटेगरी में डिवाइड होते हैं। Capital budgeting ब्रॉडली आपके जो है दो पार्ट में ये डिवाइड हो जाते हैं। First one that is called capital budgeting estimation and the next one is that is capital budgeting decision. ये दो हैं, यानी कि अगर आप देखा जाए तो कैपिटल बजटिंग के अंदर एक ही पूरी यूनिट है आपकी कैपिटल बजटिंग की, उसके अंदर आपके जो है मेनली ये दो आपके चैप्टर हैं। तो जो पहला चैप्टर है which basically talks about the that means how to estimate capital budgeting, and the second one that is how to make a fruitful decision for a long term investment. तो उसके कुछ क्राइटेरिया होंगे, कुछ पैरामीटर्स होंगे, उसके बेसिस पे हम डिसीजन लेंगे। तो कैपिटल पहले हम बात करते हैं कैपिटल बजटिंग एस्टिमेशन की, तो इसको हम बाद में पढ़ेंगे। कैपिटल पहले हम चैप्टर स्टार्ट कर रहे हैं that is called capital budgeting estimation. Capital budgeting estimation. देखिए कैपिटल बजटिंग एस्टिमेशन का मतलब क्या है कि कोई भी कंपनी अगर कैपिटल यानी कि अगर एक बजट को एस्टिमेट करना चाह रही है। देखिए अगर मैं सिंपल बात करूँ किसी इंडिविजुअल की, अगर मान लीजिए अगर आप कोई एक मान लीजिए कोई कार परचेज करने जा रहे हैं, ठीक है, तो आप देखो कि पहले आप अपने पॉकेट चेक करोगे कि आपके पॉकेट में कितने पैसे हैं, तभी तो आप कार के देखोगे। अब ऐसा तो है नहीं कि मार्केट में आप गए और आप किसी शोरूम में गए तो आप पे सबसे पहले आपसे क्या पूछना है कि आपका बजट क्या है। दैट मीन्स वो आपसे ये पूछना चाह रहे हैं कि आप कि आपको वो कार तभी दिखाएँगे कि आपकी वो परचेजिंग पावर कितनी है, यानी कि आपके पॉकेट आपको कौन सी कार खरीदने का आपको अलाउ करती है। तो क्या यानी कि एक तरह से आप जो है पहले बजट बना रहे हो, यानी कि आकि आप जो है कि पहले बजट बना, बना रहे हो कि आपके पॉकेट में कितना पैसा है, ठीक है। अगर नहीं है तो क्या करोगे, ऑब्वियसली मार्केट से परचेज करोगे, लेकिन पहले आप देख रहे हो कि आपके पॉकेट में कितना पैसा है, ठीक है। तो एक बजट एस्टिमेट कर रहे हो। चलो मान लीजिए अगर आपने आपके मान लीजिए पॉकेट में टेन लाख रुपीज़ हैं, अब टेन लाख रुपीज़ में आप देखोगे कि अच्छा मेरे पास ये सब ये सब ऑप्शंस हैं, मान लीजिए पाँच गाड़ी हैं, आप पाँच में से कोई गाड़ी आप परचेज कर सकते हो, ठीक है। अब आपने देखा कि भी स्टार्टिंग में इतना पैसा लगेगा, ठीक है, भाई शोरूम में परचेज करने जाओगे तो रजिस्ट्री में होगा, इतना आपका टैक्स लगेगा, ठीक है। फिर उसके बाद आप गाड़ी को चलाओगे, फिर देखोगे कि भी मान लीजिए गाड़ी के लाइफ ईयर मान लीजिए फिफ्टीन ईयर्स है, जो कि आजकल होता ही है क्योंकि गवर्नमेंट के जो नॉर्म्स हैं उसके अकॉर्डिंग जो है कोई भी गाड़ी आप जो है वो पंद्रह साल से ऊपर नहीं चला सकते हैं। तो उसका लाइफ ईयर मान लीजिए फिफ्टीन ईयर्स है। उसके बाद देखो कि गाड़ी का माइलेज कितना है, कितना आपको जब पर किलोमीटर के हिसाब से उसको माइलेज देती है कंपनी, उस, उस गाड़ी का जो है इंजन कैसा है, कितना उस पर डेली मतलब मंथली या डेली बेसिस उसको जो है मेंटेनेंस की रिक्वायरमेंट होती है, ठीक है। फिर उसके बाद देखो कि उसकी फिफ्टीन ईयर्स बाद उसकी स्क्रैप वैल्यू क्या होगी, पता चले उसको बेच ही ना पाओ या क्या उसके उसकी कोई स्क्रैप वैल्यू होगी या नहीं होगी। तो ये सब क्या आपका मीन्स आप सब कुछ ये एस्टिमेट आप क्या कर रहे हो, आज कर रहे हो, यानी कि आप जो ओवरऑल क्या करना चाह रहे हो, कब पे कैपिटल बजटिंग एस्टिमेशन आप क्या करना चाह रहे हो कि क्या आपका पॉकेट आपको लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट के लिए कितना पैसा इन्वेस्ट करने के लिए आपकी पॉकेट अलाउ कर रही है, दैट्स इट, और कुछ नहीं, राइट। तो स्टार्ट करते हैं। देखिए कैपिटल बजटिंग एस्टिमेशन में देखिए जैसे मैंने कहा कैपिटल बजटिंग के लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट डिसीजन है, ठीक है। तो देखिए इसमें हम पहले क्या करेंगे कि स्टार्टिंग में आप कितना पैसा लगा रहे हो, कंपनी के पॉइंट ऑफ व्यू मान लीजिए कोई कंपनी मशीनरी परचेज करने जा रही है, ठीक है, तो स्टार्टिंग में कितना पैसा लगेगा, थ्री फेज में बनाएंगे इसको। जैसे फर्स्ट है आपका that is called initial cash outflow, यानी कि स्टार्टिंग में कंपनी की जेब से कितना पैसा जा रहा है, ठीक है, उसको बोलते हैं इनिशियल कैश आउटफ्लो। अब एक एक करके ध्यान से देखते हैं। देखिए मान लीजिए कंपनी क्या कर रही है, एक प्लांट परचेज करना चाह रही है, तो क्या लिखेंगे यहाँ पर, purchase price of new plant, उसका हम अमाउंट यहाँ पर लिख देंगे, ठीक है। इसके बाद इस पे मान लीजिए प्लांट खरीद रहा तो उसके मान लीजिए कुछ कोई इंस्टॉलेशन चार्जेस हैं तो वो भी हम इसमें ऐड बैक कर देंगे। इंस्टॉलेशन चार्जेस आपको पता ही कि वो उसकी कॉस्ट में हमेशा ऐड ऑन हो जाते हैं, राइट। इसके बाद मान लीजिए अगर आप कोई मशीनरी आपके पास पुरानी पड़ी है तो देखो आप क्या करोगे, मान लीजिए नई मशीनरी आप खरीद रहे हो तो पुराने मशीन को रख के रखोगे कि क्या करोगे, रिप्लेस कर रहे हो, तो पुरानी मशीन को आप सेल ऑफ करोगे, तो जब सेल करोगे तो आपके पास क्या आएगा, कैश आएगा। हम क्या यहाँ पे क्या निकाल रहे हैं, यहाँ पर ध्यान से देखिए, हम यहाँ पर क्या निकाल रहे हैं, आउटफ्लो। तो हम आउटफ्लो जो कैश जा रहा है उसको ऐड कर रहे हैं और जो इनफ्लो होगा उसको माइनस कर देंगे, ठीक है। तो यहाँ पर हम क्या करें, जो स्क्रैप वैल्यू जो होगी पुरानी मशीन की उससे तो पैसा आएगा, तो वो हम माइनस करेंगे, that means scrap value of old plant, उसको हम क्या कर देंगे, माइनस कर देंगे, राइट। अच्छा एक बात याद रखना स्टूडेंट्स, जब भी आप कोई पुरानी मशीन सेल ऑफ करोगे, ठीक है, तो आपको ये देखना है कि क्या उसकी मार्केट वैल्यू क्या थी और आप उसकी बुक वैल्यू कितनी है, तो कंपेयर करना आपको हमेशा। जैसे अगर मैं एग्जांपल लूँ, मान लीजिए स्क्रैप वैल्यू जो है मशीनरी की सपोज एक लाख है, पुरानी मशीन की जो स्क्रैप वैल्यू वो एक लाख है, बुक वैल्यू मान लीजिए इसकी बुक वैल्यू थी कितनी, सपोज नाइन्टी थाउजेंड थी, यानी कि बुक वैल्यू उसकी ऑन पेपर उसकी वैल्यू कितनी नाइन्टी थाउजेंड है, बट आपने इसको सेल्फ कितने करा वन लाख पे, तो क्या होगा ये कैपिटल गेन अराइज हो गया कितने का टेन थाउजेंड का, तो ये क्या हो गया कैपिटल गेन, ठीक है। अब जब कैपिटल गेन होगा तो क्या होगा, सरकार को टैक्स भी देना होगा, ठीक है, और जब सरकार को टैक्स दोगे तो क्या होगा, कैश आउटफ्लो होगा। देखिए देखिए यहाँ पर हम क्या कर रहे हैं, हम इनिशियली स्टेज पर देख रहे हैं कि हमारे जेब से कितना पैसा जाएगा, इनिशियल बिल्कुल स्टेज है, हम सब कुछ देखेंगे, हम यहाँ पर जो है सब कुछ एस्टिमेट करेंगे कि जो भी हम परचेस कर रहे हैं या जो भी हम खरीद रहे हैं या सरकार को जितना टैक्स जाएगा या कितना टैक्स आएगा, हम सब कुछ लिखेंगे, यहाँ पर सब कुछ एस्टिमेट कर रहे हैं। तो यहाँ पर एक एक आइटम को यहाँ पर देख रहे हैं, उसके बाद हम देखेंगे कि हम क्या जो बजट बना रहे हैं, फिर कंपेयर करेंगे जो हम नेक्स्ट चैप्टर करेंगे, that means capital budgeting decision, काफ़ी सारे पैरामीटर्स हैं, उन पैरामीटर के बेसिस डिसीजन करेंगे कि क्या इस बजट को हमें एक्सेप्ट करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, राइट। बट पहले हम क्या कर रहे हैं, हम अपने देख रहे हैं कि हमारे पॉकेट क्या कितना पैसा जो हमें अलाउ कर रही है। तो देखिए अगर कैपिटल गेन अराइज हो तो क्या होगा, हमें टैक्स देना होगा, और जब टैक्स देना होगा तो हमें क्या हुआ, ऐड करेंगे, तो क्या लिखेंगे यहाँ पर, tax payable on capital gain, तो ऐड करोगे। अच्छा सर लेकिन ये रिवर्स भी तो हो सकता है, मान लीजिए कैपिटल लॉस हुआ तो, जी हाँ बिल्कुल हो सकता है। मैं मैं रिवर्स से मान लीजिए इसकी स्क्रैप वैल्यू मान लीजिए है कितनी, वन लाख की है, लेकिन बुक वैल्यू मान लीजिए थी कितनी वन ट्वेंटी की, यानी कि ऑन पेपर उसकी वैल्यू कितनी वन ट्वेंटी की, आपने सेल ऑफ कितने पे करा उसको वन वन लाख पे, तो क्या हुआ ट्वेंटी थाउजेंड का क्या हुआ ये कैपिटल लॉस, कैपिटल लॉस हो गया। अब यहाँ पर तो आपको सरकार को टैक्स देना नहीं, उल्टा आपका क्या हुआ टैक्स बच गया, ठीक है। और जब टैक्स बच गया तो क्या करोगे, देखो जब आप टैक्स पे करे तो आपने क्या ऐड करा था, अब जब टैक्स बच गया तो क्या करोगे माइनस करोगे। सो यहाँ पे क्या लिखोगे tax saving on capital loss, तो यहाँ माइनस करोगे, ठीक है। अच्छा ये ना यहाँ मैंने दो लिख दिए अलग अलग, लेकिन दोनों में से कोई एक होगा ये, या तो ये भाई सीधी से बताए भाई, या तो कैपिटल गेन होगा या कैपिटल लॉस होगा, दोनों तो पॉसिबल ही नहीं है, राइट। अच्छा एक और मोस्ट इंपॉर्टेंट जो यहाँ पर एक आइटम रह गया है, that is talks which talks about the working capital. पहले समझते हैं वर्किंग कैपिटल यहाँ पर आई क्यों और वर्किंग कैपिटल होता क्या है। देखिए सीधी सी बात है, जैसे मान लीजिए अगर, अगर कोई आप मशीनरी परचेस कर दो, जैसे मान लीजिए अगर आप शॉप अगर आप परचेस कर रहे हो किसी, आपने जैसे बड़े लोग आपने लोकेशन देख ली, आपने अपना जो है शॉप जो है सेटअप कर लिया, शॉप खरीद लिया आपने। अब क्या शॉप सिर्फ खरीद के वहाँ पर जब खड़े रहोगे आप, क्या करोगे आप वहाँ पर? शॉप किस लिए वहाँ पर किस लिए करी अपनी शॉप? कोई कुछ सामान बेचने के लिए करे तो सामान बेचने आपके पास क्या होना चाहिए? स्टॉक भी तो होना चाहिए, ठीक है। अब स्टॉक को आपको डेली बेसिस को मेंटेन रखना होगा कि आज मुझे इतना स्टॉक रखना है, आज मुझे इतना स्टॉक रखना है, on the basis of the demand and supply of the consumers, right. तो वो आपको जो है स्टॉक लेवल हमेशा वो मेंटेन रखना होगा। दैट मीन्स कुछ टाइम के लिए वो आपका पैसा क्या हो जाएगा, वो वो ब्लॉक हो जाएगा, आप उसको यूज़ नहीं कर सकते, लेकिन वो जाए तो आपकी पॉकेट से रहा है ना, ठीक है। तो जैसे आप नई मशीनरी परचेज करते हो तो उसका वर्किंग कैपिटल आपको लिखना पड़ेगा कि आपको जो है उस, उस न्यू मशीन की अकॉर्डिंग आपको जो है वर्किंग कैपिटल आपको लगाना पड़ेगा। अच्छा, याद रखना है इसमें जो वर्किंग कैपिटल आएगा वो आएगा on the basis of incremental. यहाँ पे मैं इंक्रीमेंटल वर्ड क्यों कर रहा हूँ, दैट मीन्स एडिशनल। मतलब क्या सर, देखिए आपके पास पुरानी मशीन थी, उस टाइम पे भी तो आप देखिए कोई कोई ना कोई लेवल का तो आप स्टॉक लेवल मेंटेन करते थे। जैसे मान लीजिए ओल्ड मशीन थी, तब आप जो है एक लाख का स्टॉक मेंटेन करते थे, लेकिन जब आपने न्यू मशीनरी परचेस करी तो न्यू मशीनरी से क्या होगा भाई, उसकी कैपेसिटी बढ़ गई, सेल्स वॉल्यूम अच्छा उसका, प्रोडक्ट की क्वालिटी अच्छी है, तो आप क्या कर रहे हो उसका मान लीजिए डबल कर दिया, या ऐसे आपको समझ नहीं आएगा, चलिए इसके मैं कर दूँ वन फिफ्टी हो गया, ठीक है। तो आपको क्या करना है, आपको एडिशनल वर्किंग कैपिटल लेना है। देखो ये तो आप मेंटेन करते ही थे ना, अब एडिशन कितना करना है आपको, फिफ्टी थाउजेंड और करना है, ठीक है। तो यहाँ हमें हमेशा लिखना है इंक्रीमेंटल वर्किंग कैपिटल। लेकिन ये तभी होगा अगर आपके पास पुरानी मशीन है। मान लीजिए अगर आपके पास पुरानी मशीन है ही नहीं, आप नया बिजनेस सेटअप कर रहे हो, तो क्या करना है आपको, बस जितना आप वर्किंग कैपिटल जो लगा रहे हो तो बस उतना लिखना है, आपको डिफरेंस लेना ही नहीं है, राइट। तो यहाँ पर ऐड करना है incremental working capital, that's it. सबको ऐड करके आ जाएगा आपका इनिशियल कैश आउटफ्लो, यानी कि कंपनी देखना चाहिए कि इनिशियल स्टेज पे कंपनी के हाथ से कितना कैश जा रहा है, राइट। चलिए now coming to the B part, that is substantial cash inflow. देखिए सब्सटेंशियल कैश इनफ्लो का मतलब होता है, जैसे ऊपर हमने देखा, देखिए कंपनी जो है न्यू प्लांट परचेस करी, अब क्या परचेस कर लिया, बस स्टॉक लगा लिया, उसके बाद क्या होगा भाई, बेचेगी भी तो। फिर देखिए कंपनी देखिए हर साल उसे हम उसको जो कितना रेवेन्यू जनरेट हो रहा है, और रेवेन्यू जनरेट करने के बाद कंपनी देखेगी कि सारे खर्चे निकालने के बाद उसके हाथ में कितना पैसा बच रहा है हर साल, तो उसको बोलेंगे सब्सटेंशियल कैश इनफ्लो। मान लीजिए इस प्लांट की जो है मान लीजिए लाइफ ईयर है सपोज फाइव ईयर्स, तो कंपनी देखेगी कि पाँच साल तक इसमें हमें जो है कितना कैश इनफ्लो हमें हो रहा है हर साल, तो वो देखेगी। तो इसमें हम क्या कहते हैं, देखिए कंपनी क्या करेगी, देखिए स्टॉक लेवल मेंटेन करा तो कंपनी क्या करेगी पहले सेल्स, सेल्स। उसके बाद कंपनी लेस क्या करेगी, जैसे मान लीजिए किसी कोई वेरिएबल कॉस्ट हो गया वो लेस हो जाएंगे, कोई फिक्स कॉस्ट होंगे तो वो भी लेस हो जाएंगे यहाँ पर, ठीक है। अच्छा, यहाँ पर एक टर्म मैं लिख रहा हूँ अलग से, दैट इज कॉल्ड डेप्रिसिएशन। आप बोलोगे सर ये वेरिएबल कॉस्ट और फिक्स कॉस्ट में डेप्रिसिएशन इंक्लूड हो जाएगा, आपने अलग से लिखा है। जी हाँ, अलग से लिख रहा हूँ मैं। अलग से ले इसलिए क्योंकि अगर आपने ध्यान दिया हो, ऊपर हमने वर्ड क्या लिखा है, सब्सटैंशियल कैश इनफ्लो। अगर मैं डेप्रिसिएशन माइनस कर रहा हूँ, अगर आप सोचिए क्या डेप्रिसिएशन आपका जो है कोई कैश आइटम है, नहीं सर, बिल्कुल डेप्रिसिएशन आप क्या करते हो, डेप्रिसिएशन आप क्यों माइनस करते हो, कोई एसेट आप यूज़ कर रहे हो तो उसकी वैल्यू डे बाय डे उसकी वैल्यू जो है वो डाउनग्रेड हो रही है, तो उसको यूज़ करने की जो कीमत है वो एक तरह से कम हो रही है, कोई भी एसेट होगी फिक्स एसेट, ठीक है। तो इसलिए हम डेप्रिसिएशन माइनस करते हैं। लेकिन क्या आप डेप्रिसिएशन की वैल्यू किसी को आप पे करते हो? नहीं करते, लेकिन ऑन पेपर उसकी किसी भी फिक्स वैल्यू वैल्यू तो कम होती जा रही है, तो डेप्रिसिएशन हम पे नहीं करते, लेकिन हम डेप्रिसिएशन माइनस करेंगे क्यों? क्योंकि हमें अल्टीमेटली कहाँ पहुँचना है, नेट प्रॉफिट पे, और नेट प्रॉफिट निकालने के बाद हमें सरकार को टैक्स भी देना होगा। बिकॉज देखिए हम, देखिए मैंने आपको क्या बोला, हम देख रहे हैं कैश इनफ्लो, यानी कि सिर्फ और सिर्फ हम कैश इनफ्लो आउटफ्लो देख रहे हैं, कितना कैश आएगा कितना जाएगा। अब चाहे वो कहीं से भी कैश आ रहा हो, किसी फॉर्म में आ रहा हो, और चाहे किसी फॉर्म में कैश जा रहा हो, हम सब कुछ रिकॉर्ड करेंगे, इग्नोर आपको कुछ नहीं करना, ठीक है। तो सर आपने लेकिन यहाँ पर डेप्रिसिएशन तो यहाँ पर नॉन कैश आइटम माइनस कर दिया, अभी मैं माइनस कर रहा हूँ बट बाद में इसको एड बैक भी करना है, ठीक है, माइनस कर दिया। इसके बाद हम एक और आइटम माइनस करेंगे, that is called interest. Interest sir ये कौन सा इंटरेस्ट है? ये इंटरेस्ट है लोन वाला, ये इंटरेस्ट है लोन वाला। इंटरेस्ट का भी एक कुछ एक काफ़ी अच्छा कंसेप्ट है, तो इसका भी थोड़ी देर में इसको डिस्कस करेंगे। तो देखिए अगर आपने सारे एक्सपेंस माइनस कर दिए, अब आपके हाथ में देखिए क्या रहेगा, ये सब माइनस करने के बाद आपके हाथ में क्या आएगा सर? अब हमारे हाथ में आएगा profit after depreciation before tax, ये अमाउंट आपके पास आ जाएगा, ठीक है। इसके बाद आप क्या करोगे, लेस टैक्स पेबल, अब रेट हो चुकी हो सेम, मान लीजिए मैं आपका ले रहा हूँ थर्टी परसेंट, तो क्या करोगे इसको आप माइनस कर दोगे, ठीक है। माइनस करने के बाद आपके हाथ में क्या आएगा, profit after depreciation and tax, ये अमाउंट आपके हाथ में आएगा, ठीक है। अब हम क्या करेंगे इसमें, अब हम क्या करेंगे, डेप्रिसिएशन ऐड बैक करेंगे। डेप्रिसिएशन क्या करेंगे, ऐड बैक करेंगे, क्योंकि डेप्रिसिएशन क्या आपका नॉन कैश आइटम है, तो वो हम क्या करेंगे, डेप्रिसिएशन हम ऐड बैक करेंगे।
इसमें हम एक और आइटम ऐड वे करेंगे, जैसा अभी मैंने आपको बताया था, that is called interest. Interest sir हम इंटरेस्ट क्यों कर रहे हैं? इंटरेस्ट तो हमारा कैश आइटम है, वो तो हमने ऊपर माइनस कर दिया था और उसके बेसिस पे हमने जो सरकार को हमने उसको टैक्स भी दे दिया था, तो हम ऐड बैक क्यों कर रहे हैं? डेप्रिसिएशन तो समझ आ गया, वो हमारा नॉन कैश आइटम है, इसलिए हमने पहले माइनस इसलिए किया क्योंकि हमें नेट प्रॉफिट तक पहुंचना था और उसके अकॉर्डिंग हमें गवर्नमेंट को टैक्स देना था। ऐड बैक कर दिया तो वो भी समझ आ गया, लेकिन इंटरेस्ट का फंडा हमें समझ नहीं आया। देखिए इंटरेस्ट यहाँ पर कोई ऐसा इंटरेस्ट मान लीजिए यहाँ पर मैं लिख रहा हूँ interest on loan. Interest on loan मतलब क्या है, जैसे मान लीजिए अगर आप कोई परचेज यानी कि प्लांट को परचेज करने के लिए आपने क्या किया है, लोन लिया है, भाई फंड नहीं था आपके पास तो आपने क्या करा, लोन ले लिया, आप उस पर जो इंटरेस्ट पे कर रहे हो तो ऑब्वियसली बिजनेस का इंटरेस्ट है तो आप ऑब्वियसली माइनस तो करोगे ही। लेकिन हम इंटरेस्ट एड बैक इसलिए कर रहे हैं क्योंकि हमने ये इंटरेस्ट, क्योंकि जो इंटरेस्ट है ये कौन सा इंटरेस्ट है, लोन का इंटरेस्ट है, ठीक है, यानी कि ये हमारी फाइनेंस की कमी की वजह से हमने लोन लिया था, ये कोई प्रोजेक्ट की कमी नहीं है, ये प्रोजेक्ट की कमी नहीं है। देखिए नेट प्रॉफिट हम देखिए हम जो है देख रहे हैं कि हमें इस प्रोजेक्ट से कितना कैश जनरेट हो रहा है, यानी कि हम इसकी अर्निंग कैपेसिटी देखना चाह रहे हैं इस प्रोजेक्ट की। अगर हमारे पास पैसे नहीं हैं तो ये फाइनेंस की कमी की वजह से है, ये प्रोजेक्ट की कमी की वजह से नहीं है। इसलिए हम क्या कर रहे हैं, पहले इंटरेस्ट माइनस करेंगे, क्यों? क्योंकि हमें गवर्नमेंट को उसके अकॉर्डिंग टैक्स पे करना है, लेकिन हम ऐड बैक करेंगे। अच्छा, अब जब ऐड बैक करेंगे तो हम ये पूरा अमाउंट ऐड बैक नहीं करेंगे, हमें नेट अमाउंट करना है, वन माइनस टैक्स। सर ऐसा क्यों? क्योंकि देखिए जब आपने यहाँ पर इंटरेस्ट पे करा तो इसका इफेक्ट आपने क्या करा, आपने टैक्स पे करा, तो ये, ये अमाउंट कितना आएगा, ये कम आया होगा क्योंकि आपने जो है सेल्स में से इंटरेस्ट ऑन लोन माइनस कर दिया तो प्रॉफिट आपका तो ओवर ओवरकम हो गया होगा। तो आपको यहाँ पर क्या है, नेट अमाउंट लेना है, यानी कि इंटरेस्ट वन माइनस टैक्स। तो यहाँ पर क्या करोगे, इसको आप ऐड बैक करोगे, दैट्स इट। अब आपके हाथ में ये ओवरऑल क्या रहेगा, profit before depreciation and after tax, that's it. ठीक है, तो हर साल जो आपको जो निकालना है profit before depreciation and tax, वो आपको इसी मेथड से निकालना है, राइट। चलिए now coming to the last part of this, that is called terminal cash inflow. Sir आपने इनफ्लो को लिखा, देखिए अब आप प्रोजेक्ट का लाइफ ईयर क्या थी, पाँच साल थी, पाँच साल बाद क्या करोगे, उसमें उसको बेच दोगे, रखोगे तो हो नहीं, प्रोजेक्ट ख़त्म। क्या लिखोगे यहाँ पर आप, scrap value of प्रेजेंट प्लांट, वो आप यहाँ लिख दोगे। जैसे मैंने आपको बताया, जब भी आप कोई स्क्रैप कोई मशीनरी बेचते हो तो देखो कंपेयर करना होगा उसको बुक वैल्यू से, ठीक है। देखिए अगर हमें देखना होगा, देखना होगा कि कोई भी जो मशीनरी बेच रहे हैं टर्मिनल पे तो उसका डेप्रिसिएशन मेथड क्या है। अगर मान लीजिए डेप्रिसिएशन मेथड अगर एस एल एम मेथड है तो ऑब्वियसली उसकी वैल्यू जो है एट दी एंड क्या होगी, नील होगी। मान लीजिए अगर स्क्रैप वैल्यू नील है तो और एस एल एम मेथड है तो फिर डेप्रिसिएशन, तो फिर आपका सिर्फ स्क्रैप वैल्यू लिखनी है और कुछ करना ही नहीं है। बट अगर मान लीजिए स्क्रैप वैल्यू कुछ गिवन है तो आपको देखना पड़ेगा कि उसकी बुक वैल्यू क्या होगी उसके अकॉर्डिंग और उसकी स्क्रैप वैल्यू क्या होगी, उसके कंपेयर में आपको कैपिटल गेन और कैपिटल लॉस निकालना है, ठीक है। स्क्रैप वैल्यू लिख लिया। अच्छा, एक पॉइंट यहाँ पर आपको ऐड हमेशा करना है, हमेशा भूलना मत, आपको वर्किंग कैपिटल रियलाइज करनी है, यानी कि रियलाइज्ड वर्किंग कैपिटल। सर ये क्यों ऐड किया आपने, ये समझ नहीं आया। देखिए जब आपने इनिशियल स्टेज पे जो आपने वर्किंग कैपिटल ऐड किया था, यानी कि आपके हाथ से गया था, आप हर साल आपने स्टॉक लेवल मेंटेन करा और उसके अकॉर्डिंग आपने इतना प्रॉफिट जो आपने जनरेट किया। लेकिन क्या जब आप प्रोजेक्ट खत्म हो गया, क्या आप, आप वो स्टॉक लेवल मेंटेन रखोगे? क्या करोगे स्टॉक लेवल मेंटेन करें? अब तो आप मशीनरी आप बेच रहे हो, ठीक है, तो स्टॉक क्या करोगे आप? कुछ नहीं, तो क्या करोगे, मार्केट में बेच दोगे, तो जितने में बिकेगी वो यहाँ लिख देंगे realise working capital, that's it. So ये आपके हाथ में रहेगा ये टर्मिनल कैश इनफ्लो, राइट। तो ये आपका फर्स्ट चैप्टर का बेसिक है, that is capital budgeting estimation, जिसमें हमें ये देखना होता है कि जब भी हम कोई कंपनी को जब भी कोई लॉन्ग टर्म डिसीजन लेना होता है तो कंपनी देखती है कि किसी भी प्लांट को या मशीनरी को परचेज करने के लिए उसका कितना, यानी कि उसका कितना टोटल बजट बनता है, उसके अकॉर्डिंग वो डिसीजन लेते हैं कि उसको ऑप्ट करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। तो डिसीजन तो बाद में देखेंगे कि कौन कौन से पैरामीटर्स हैं, पहले हम इस चैप्टर में देखेंगे कि हम कंपनी जो है अपना बजट कैसे बनाती है, राइट। तो आज ये छोटा सा ये चैप्टर था, मतलब एक वीडियो लेक्चर है जिस पे Basics हैं, that is all about capital budgeting estimation. From the next video lecture we will study about, we will take the practical questions start करेंगे एंड uh, वहाँ से समझेंगे। So thank you, I hope you have understood very well. Please keep like and subscribe my channel.